क्या हुआ जब एक इच्छा धारी नागीद ने बचाई 20 दिन की नवजाद बच्ची की जान और यह नजारा देखकर सभी के रोंग्टे खड़े हो गए इस घटना की शुरुआत करने से पहले सभी लोग श्रद्धा से कॉमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरू लिखे दोड चल रहा था सभी लोग यही सोच रहे थे कि अगर घर में जन्म हो तो बेटे का ही हो अगर बेटी पेदा हो गई तो हम उसे स्विकार नहीं करेंगे उसी गाओ के एक घर में नीलम नाम की एक महिला गर्बुवती थी उसके परिजन उस पर दबाओ डाल रहे थे कि अगर पुत्र का जन्म हुआ तो ठीक है परन्तो अगर पुत्री का जन्म हुआ तो हम इसे कही न कही ठिकाने लगा देंगे अब इसे में नीलम बड़ी चिंता में थी उसे मन में यही डर सता रहा था कि पुत्र का जन्म हो गया तो ठीक है परन्तो अगर पुत्री ने जन्म ले लिया तो पता नहीं ये उसके साथ क्या हैवानियत करेंगे देखते ही देखते नो महीने बीद गए और वही हुआ जिसका सभी को डर था नो महीने बाद नीलम ने पुत्री को जन्म दिया और ये खबर सुनते ही उसके साथ ससुर घुस्से से लाल हो गए बलकि उन्हें तो बहुत खुश होना चाहिए था क्योंकि उनके घर में साक्षात लश्मी का जन्म हुआ था फिर अब वो होने वाला था जो मानोताव को शर्मशार करके रख देगा इसके बाद नीलम के पती और उसके सास ससुर ने उसे बड़े ताने मारे और उसकी बेटी को उससे अलग कर दिया उन्होंने अगले 20 दिनों में यही योजना बनाई कि इस बच्ची को खत्म किस तरह से किया जाए अंत में जब कुछ नहीं सूजा तो उसके पती और उसके सास ससुर ने उस प्यारी सी बच्ची को जंगल के बीचो बीच छोड़ दिया और एसा करते हुए उनके हाथ भी नहीं कापे अब दोस्तो उसी जंगल में एक इच्छाधारी नागिन रहा करती थी जब वो 20 दिन की नवजाद बच्ची बहुत ज़्यादा रो रही थी तो उसकी रोने की आवाज उस इच्छाधारी नागिन को सुनाई दे गई और वो तुरंत उसके पास चली गई उस मासूम बच्ची की मासूमियत देखकर उस नागिन का मन भी करुणा से भराया उस इच्छाधारी नागिन ने एक बहुत ही सुन्दर इस्त्री का रूप बनाया अपनी गोद में उस मासूम बच्ची को लिया और अपने नाग के पास जाकर बोली कि ये प्यारी सी नोजाद बच्ची मुझे जंगल के बीच तडपती हुई मिली है क्या हम इसका पालन पोशन कर सकते हैं तब उसके नाग ने उससे कहा कि ये मनुश्यों की संतान है हम इसके पालन पोशन की जिम्मेदारी नहीं उठा सकते ये हम सभी से बहुत अलग है पर इसकी सुरक्षा के लिए हम कुछ न कुछ जरूर करेंगे अब उन दोनों इच्छाधारी नाग और नागिन ने एक बहुत ही प्यारे दमपत्ती का रूप धारन करा और वो उस 20 दिन की नवजाद बच्ची को लेकर सीधा पुलिस टेशन पहुँच गए और यह F.I.R. दर्ज कराई कि यह बच्ची उन्हें जंगल के बीचों बीच तडपती हुई मिली है कृप्या करके आप इसके माता पिता को ढूंड कर उन्हें इससे सोब दीजिए अब पुलिस को उस बच्ची को सोब कर वो दोनों वहाँ से चले गए और पुलिस ने भी अपना काम बखू भी किया कुछ ही दिनों की जाच में वो नीलम के घर तक पहुँच गए और नीलम ने भी यहा गवाई दे दी कि मेरे पती और मेरे सास ससुन ने मेरी बीज दिन की नवजाद बच्ची को मुझसे जबरदस्ती अलग कर दिया और इससे जंगल के बीच छोड़ाए जिसके बाद उन तीनों को जेल हो गई और उस मासूम सी प्यारी बच्ची को अपनी मा पुनह मिल गई और साथी में भला हो उस इच्छाधारी नागिन का जिसकी नियत मनुश्यों से भी जादा अच्छी थी उसी की वज़े से इस बीज दिन की नवजाद बच्ची की जान बचपाई थी दोस्तों वास्तों में हमारे समाज में लोगों की मानसिक्ता को बदलना बहुत ही जरूरी है क्योंकि कुछ लोग बेटों की चाह में बेटियों की हत्या कर देते हैं लेकिन उन्हें इस बात का आभास नहीं है कि अगर समाज में बेटिया ही नहीं रहेगी तो बेटे कहा से लाएंगे और पत्निया कहा से लाएंगे उनकी पीडी और के कैसे बढ़ेगी ध्यान रखेगा बेटा भाग्ये से होता है लेकिन ही सोभाग्य से होती है बुरून हत्या के साथ ही इच्छधारी नाग और नागिन को लेकर आपकी क्या राय है नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा साती महादेव के सभी वक्त हर हर महादेव जरूर लिखे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर किस बात की सब्सक्राइब करिए बेल आग नों को प्रेस कर दीजे अभी के लिखे आप सभी वक्तों को हर हर महादेव